अस्लामौलेक। मैं हूँ शार्डेव और आप देख रहे हैं जेवी टेग। आज ची वीडियो के अंदर हम बात करेंगे समसंग के लैक्स लिए 20S के बारे में तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइच दूरूर करना और अगर आप हमाँ चैनल पर नहीं हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही बैल आइकन को दबाव देना ताकि जब भी कोई ऐसी वीडियो आए आपके बास मेटिपिकेशन आजए तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे बहले 밤 करते हैं इसके शक्तार है लाँष एक क therapies की, तो पखिसान के अंदर की लाँष देखने को मिलेगा अब बात करतेए कि की वीडिक कि जो बैक हमें देखने को मिलेटी की वीगए वोट पॉलिकालब्रण की देखने को मिलती भी है इसका जो हमें बेड देखने को मिलेगा वो हमें 183 ग्राम देखने को मिलता है और जो हमें इसकी थिकनेस देखने को मिलेगी वो हमें 811 देखने को मिलती है इसके डिस्प्ले की बात करें तो इसके अंदर हमें 6.5 इच का एक TFT पैनल देखने को मिलता है जिसकी हमें जो रिज देखने को मिलेगी, वह हमें HD Plus देखने को मिलती है, यानि कि इसके तरह पे 720 x 1560 pixels की resolution देखने को मिलेगी, इसके screen to body ratio की बात करें तो इसके अदर हमें 81.9% का screen to body ratio देखने को मिलेगा, अब बात करें इसके design की तो इसके अदर जो हमें front side देखने को मिलती है, वह हमें DMT panel दे इसके power button देखने को मिलेगे, और इसके open वाली side है, वह हमें secondary microphone, और जो phone की नीचे वाली side है, वह हमें speaker grills, और इसके साथ ही इसका primary microphone, और इसकी USB Type-C, और इसका 3.5mm jack है, वो देखने को मिलता है, इसकी back side है, वह हमें triple camera setup देखने को मिलता है, जिसके नीचे ही हम इसकी LED flash दे इसका fingerprint sensor, जिसके नीचे ही हमें देखने को मिलेगी Samsung की branding, camera's की बात करण तो यहां पे जो front side हमें camera देखने को मिलेगा, वह हमें 8 megapixel का देखने को मिलता है, और इसकी जो back side है, वहां पे हमें main sensor देखने को मिलता है, वह हमें 13 megapixel का देखने को मिलेगा, जिसके जो हमें aperture देख यहां बात कर दीजाए वीडियो रिकॉर्डिंग की तो यहां प्रेंट और रैट गोलों पर ही हमें 1080p 30.5 की जो रिकॉर्डिंग है वो देखने को मिलेगी इंटरिनों की बात करने तो इसके उन्दरा में जो प्रोसेसर देखने को मिलेगा वो हमें Snapdragon 450 देखने को मिलता है जो के 40nm technology based एक octopore full sensor है इसकी जो की speed देखने को मिलती है वो 1.8GHz देखने को मिलेगी इसके साथ जो हमें GPU देखने को मिलता है वो हमें Android 506 देखने को मिलेगा रैम यूरोम व्यरीत की बात करने तो इसके रणा में 3GB और 35GB और 4GB眼 और겠죠 6GB देखने को मिलती है और operating system की बात करने तो इसके दरह हमें Android 9 Pie देखने को मिलता है और इसके साथ गहां में battery में makes for me 4000mhprove की देखने को मिलती है जिसके साथ हमें 15W की POS Charging में देखने को मिलेंगी जो कि इसकी अच्री बात है इसकी प्राइस की बात करें तो यहांपे जो 3321 वाला वेडियेंट है उसकी हमें प्राइस देखने को मिलेगी वो तक्रीबाड 25-26000 तक जो प्राइस देखने को मिलेगी और जो 64GB वाले वेलियंट है इसकी हमें जो प्राइस में देखने को मिलेगी वो हमें तबीबं 30-30,000 तक का जो प्राइस रहेगा उसके साथ देखने को मिलेगा तो ये थी सैंसेंग गिलेक्सी एक ट्रीटेयर स्टेक से प्राइस और इसकी लांच ट्रेट तो अगर आप वी वीडियो पसंद आया तो इस पर लाइक जरूर करना और अगर आप माने चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही बेला इकर को दबा आप देना ताकि जब भी कोई ऐसे वीडियो आए आपके पास स्टिफिकेशन आ जाए तो मिलते हैं अगली उडियो में तब तक के लिए अलाव देते हैं